My dear students, welcome back to my YouTube channel. स्वागत है दोस्तों आपका अपने YouTube channel English with Pawan sir में। और एक लंबे अरसे के बाद में, वो भी स्टूडेंट्स की मांग पर कि भाई कंजक्शन की वीडियो बनाई जानी चाहिए, तो आप लोगों के लिए मैं लेकर के आया हूँ कंजक्शन की वीडियो, जिसमें हम लोग जितने भी हमारे कंजक्शन है वो सारे पढ़ेंगे। बट पढ़ेंगे हम लोग इनको फोर टाइप, जो फोर पार्ट बनाऊंगा मैं वीडियोज़ के, उस वीडियोज़ के फोर पार्ट में हम इनको कंप्लीट करेंगे। आज का ये हमारा फर्स्ट पार्ट है और फर्स्ट पार्ट में हम लोग कंजक्शन के बारे में बेसिक जानकारी और कितने टाइप्स के होते हैं, मेनली जो हमको पढ़ने, जो हमारे एग्ज़ाम की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है, उनको हम लोग पढ़ेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। देखिए अब कंजक्शन के बारे में पढ़ते हैं हम लोग। A conjunction is a word that joins two words, phrases and clauses in a sentence. ये कंजक्शन की क्या हो गई, डेफिनेशन हो गई है। क्या? A conjunction is a word, क्या है? A conjunction is a word that joins two words, phrases और क्लॉजेज इन ए सेंटेंस। इसका मीन्स क्या हुआ? इसका मीन्स हुआ कि एक कंजक्शन है वह शब्द होता है जो दो वर्ड्स को या दो फ्रेजेस को या दो क्लॉजेज को एक सेंटेंस के अंदर इनको जोड़ता है, जॉइंट्स करता है, यानी कि जोड़ता है। एग्जाम्पल देखें, जैसे अपन इनके एग्जाम्पल के तौर पे I eat bread and butter for breakfast. अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये दो वर्ड आ गए हमारे, एक तो ब्रेड है और एक बटर है। इन दोनों वर्ड्स को इसने क्या कर दिया, एंड जो हमारा कंजक्शन है इसने जॉइंट कर दिया, ठीक है, यानी कि जोड़ दिया। तो I eat bread and butter for breakfast, मैं नाश्ते के लिए ब्रेड और बटर यानी कि मक्खन और ब्रेड खाता हूँ, या नाश्ते में ब्रेड और जो मक्खन है वो लेता हूँ। एग्जाम्पल नंबर सेकंड देखिए, I will eat either pizza और बर्गर, मैं खाऊंगा आइदर और का, ये हम लोग सारे डिटेल में पढ़ेंगे बेटा। अभी आप लोग ये बस इतना सा ध्यान रख लें कि हम लोग एग्जाम्पल के तौर पे इनको समझ रहे हैं। आई विल ईट, मैं खाऊंगा, आइदर या तो पिज़्ज़ा खाऊंगा या फिर बर्गर खाऊंगा, या तो पिज़्ज़ा या burger. I was feeling tired so I went home. I was feeling tired, मैं क्या है थका हुआ महसूस कर रहा था, सो इसलिए आई वेंट होम, मैं घर पे चला गया। आई वेंट होम, घर पे चला गया। तो यहाँ पे जो ये सो है और ये आइदर और है और एक ये हमारा एंड, ये तीनों क्या है कंजक्शन का काम करेंगे, ठीक है। There are mainly three types of conjunction. देखिए होने को तो और भी हैं टू टाइप्स, बट मेनली जो एग्जाम में जिनमें से आते रहते हैं हमारे क्वेश्चंस, ठीक है, वो हैं मेनली थ्री टाइप्स है। उन थ्री टाइप्स के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। आगे देखते हैं, देखिए जो हमारी फर्स्ट टाइप है वो फर्स्ट टाइप है हमारी कोऑर्डिनेटिंग conjunction. कौन सी? कोऑर्डिनेटिंग conjunction. और कोऑर्डिनेटिंग conjunction को मैं आप लोगों के लिए एक फॉर्मूला लेके आया हूँ, उस जिससे आप लोग याद रख सकते हैं कोऑर्डिनेटिंग conjunction कौन-कौन से होते हैं। आपको याद रखना है बेटा FANBOYS. क्या याद रखना है? FANBOYS. तो एफ से बन जाएगा आपका for conjunction, ए से and, एन से nor, और बी से हो जाएगा but, ओ से और, वाई से yet and एस से so. ठीक है, और जो हमारा सेकंड टाइप है, सेकंड टाइप है हमारी गाइज सबऑर्डिनेटिंग conjunction. कौन सा है? सबऑर्डिनेटिंग conjunction. इसमें क्या होगा आपके, एक तो आफ्टर है, आल्दो है, एज है, as far as, as long as, as soon as, as though, because, before, even. ठीक है, ये सारे हमारे क्या हैं, सबऑर्डिनेटिंग conjunction कहलाते हैं। ठीक है, इसके अलावा और भी हैं इनमें, कौन-कौन से हैं, if, since, so, so that, then, though, unless, until, etcetera, यानी कि ये सारे हैं। और एक हमारा जो थर्ड टाइप है, स्पेशली एग्जाम की दृष्टि से जो इम्पोर्टेंट है, वो हमारा कोरिलेटिव conjunction है। कौन सा वाला है? कोरिलेटिव। इसको याद रख लें आपको, इस, क्योंकि इसमें से ज़्यादातर क्वेश्चन पुटअप होते हैं। आइदर और का प्रयोग, ठीक है, एक नाइदर nor ka use है, बोथ and है, नॉट ओनली but आल्सो है, so एज है, वेदर और है, नो सूनर देन है, so that है, so डॉट डॉट that. ठीक है, इसको डिटेल में पढ़ेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारे सबसे पहले फर्स्ट टाइप कोऑर्डिनेटिंग conjunction. ठीक है, कोऑर्डिनेटिंग conjunction में आप लोगों को याद रखना है and का। सबसे पहले फर्स्ट देख रहे हैं हम लोग and. गाइज आप लोगों को इनका हिंदी अर्थ जो मैं बता रहा हूँ उसके हिसाब से ही आपको याद रखना है, क्योंकि तभी आप लोगों को ये याद रह पाएंगे। And यानी होता है और, एक एक का मैं इसका हिंदी अर्थ बता रहा हूँ, आप लोग ध्यान से देखें इनको। And यानी होता है और। We are going to a zoo and an aquarium on a someday, यानी we are going to a zoo, हम जा रहे हैं, हम जा रहे हैं टू ए जू यानी एक चिड़ियाघर में, और एन एक्वेरियम अजायबघर में, on a same day, same day यानी उसी दिन, तो उसी दिन एक चिड़ियाघर में भी जा रहे हैं और इन एक्वेरियम में यानी अजायबघर में जा रहे हैं। ठीक है, इसके अलावा सेकंड हमारा जो एग्जाम्पल है, Ram and Shyam help others, Ram और श्याम हेल्प करते हैं दूसरों की, तो ये राम और श्याम को जोड़ दिया किसने, and ने। ठीक है, तो ये हमारा and conjunction हो गया। Kamal is honest and kind, Kamal ईमानदार भी है, यानी कमल ईमानदार और दयालु है, कमल ईमानदार और दयालु, तो इसको हमारा जोड़ दिया and ने। Payal is beautiful and cruel, Payal सुंदर है और निर्दयी भी है, पायल सुंदर है और निर्दयी है। इसके अलावा जो हमारा एग्जाम्पल है, she bought apples and bananas, she bought apples and bananas, उसने खरीदे, सेकेंड फॉर्म में गाइस, उसने खरीदे सेब खरीदे और बनानाज मीन्स केले खरीदे, तो उसने सेब और केले खरीदे। ठीक है, तो ये and का मतलब हो गया क्या, और। ठीक है, इसके बाद देखते हैं हमारे और भी देखते हैं इसका एक मतलब यूज़ करने का तरीका और देखते हैं। कोई कई बार क्या है, दो सेंटेंस दे देते हैं उनमें फिर आपको and ka use करना पड़े तो वो कैसे करोगे। जैसे हमारा फर्स्ट सेंटेंस तो ये रहा और सेकंड सेंटेंस ये रहा। अब इसमें से क्या करते हैं हम लोग, he is poor he is honest. इसके अलावा, अ, चलो उसको छोड़ो, ये जो हमारा एग्जाम्पल है ना इस वाले को ध्यान दो। कोमल इज ऑनेस्ट और कोमल इज काइंड, ठीक है, ये ध्यान रखना है। कोमल इज ऑनेस्ट ये हमारा एक, एक सेंटेंस हो गया और कोमल इज काइंड ये सेंटेंस हो गया। इसको जोड़ना है आपको किससे, and से। किससे जोड़ना है इसको, and से जोड़ना है आपको, ठीक है। तो इस पे ध्यान दें, एक सेंटेंस ये और एक सेंटेंस and से कैसे जोड़ोगे, क्योंकि सेम सेम जो शब्द होते हैं, जो सेम सेम वर्ड है ना, उनको एक बार लिखना है आपको गाइज। कोमल कोमल दोनों सेंटेंस में है तो इसमें से एक बार लिखेंगे कोमल को, ठीक है, सब्जेक्ट को एक बार कोमल, उसके बाद आपकी हेल्पिंग वर्ब आ गई इज, और जो वर्ड अलग आए हैं हमारे डिफरेंस वर्ड कौन से, एक तो ऑनेस्ट है और एक हमारा काइंड है, तो ऑनेस्ट और काइंड के बीच में and लग जाएगा। तो अर्थ क्या बनेगा इसका, कोमल ईमानदार और दयालु है, कोमल ईमानदार और दयालु है, इस तरीके से, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा Ravi plays cricket, Raju plays cricket. Ravi cricket खेलता है और राजू क्रिकेट खेलता है। अब इसको अगर मैं जोड़ करके बनाना चाहूँ तो क्या बनेगा, रवि और राजू क्रिकेट खेलते हैं, रवि और राजू क्रिकेट खेलते हैं, क्योंकि सेम सेम वाले में से एक बार ही लिखा है, तो सेम कौन सा है यहाँ पे, प्लेज क्रिकेट, सेम कौन सा है, प्लेज क्रिकेट, तो वो एक बार आएगा। बाकी रवि और राजू हैं दोनों अलग अलग सब्जेक्ट है, तो इनके बीच में, इनके बीच में हम लोग क्या करेंगे, and ka use करेंगे। तो Ravi and Raju play cricket. अब ध्यान दें यहाँ पे ऊपर तो प्लेज का यूज हो रहा है, लेकिन यहाँ प्ले में मैंने एस हटा दिया है। एस क्यों हटा दिया, क्योंकि अब ये सिंगुलर नहीं रहे, ये रवि एंड राजू मिलकर के प्लूरल बन गए, इसलिए इनके साथ प्लूरल के साथ क्या यूज करते हैं हम लोग, केवल वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं। देखिए सेकंड हमारा है but ka use. तो सेकंड but के यूज़ में देखते हैं। देखिए but का जो हिंदी अर्थ होता है हमारा, एक तो होता है लेकिन, और इसके बारे में आप लोग सब जानते हो, but यानी होता है लेकिन। लेकिन इसका एक अर्थ और है, सिवा के लिए भी हम लोग but ka use करते हैं। इसे हम लोगों को डिटेल से समझना। देखिए फर्स्ट है हमारा he is poor but happy, he is poor but happy. तो इसका क्या बनेगा, ही इज़ पुअर, वह गरीब है लेकिन खुश है, वह गरीब है लेकिन खुश है। तो यहाँ पे तो लेकिन का सेंस आ रहा है। नेक्स्ट देखिए, Radha loves oranges but she hates pears, Radha loves oranges but she hates pears. Radha को ऑरेंजेस यानी संतरे पसंद है, लेकिन वह पियर्स में नाशपाती से नफरत करती है, यानी उसको हेट करती है, उनको पसंद नहीं करती है। <coughs> किन्हें, पियर्स मीन्स नाशपाती को, ठीक है। तो यहाँ पे लेकिन अर्थ आ रहा है।
थर्ड वाले में देखिए, I want to go to the movies but Sara want to go out to eat. I want to go to the movies, हम मूवी देखने के लिए जाना चाहते हैं, सॉरी मैं मूवी देखने के लिए जाना चाहता हूँ, बट सारा, लेकिन Sara want to go out to eat, लेकिन बाहर खाना खाने के लिए जाना चाहती है। मैं कहाँ जाना चाहता हूँ? मूवी देखने के लिए, लेकिन सारा कहाँ जाना चाहती है? बाहर खाने खाने के लिए जाना चाहती है। खाना खाने के लिए मतलब होटल वगैरह कहीं भी जा सकती है। तो यहाँ पे लेकिन सेंस आया। फोर्थ वाला देखिए, अब फोर्थ और फिफ्थ को देखिए आप लोग। फोर्थ में देखिए, the stick was thin but it was strong. जो स्टिक है, जो छड़ी है, डंडी, वाज थिन, पतली, पतली थी, बट इट वाज स्ट्रॉन्ग, लेकिन ये क्या थी? मजबूत थी। पतली थी लेकिन यह मजबूत थी। पांचवें वाले में देखिए आप, फिफ्थ फाइव वाले में, he was ill but he went to work. वह बीमार था लेकिन ही वेंट टू वर्क, वह काम पर गया। वह बीमार था लेकिन वह काम पर गया। तो यहाँ पे सब में लेकिन का सेंस आया है, ठीक है। और देखते हैं इसके कुछ एग्जाम्पल हम लोग, देखिए जिससे और क्लियर हो जाएगा आपका। Everyone but Aarohi has come. अब यहाँ पे लेकिन का सेंस नहीं आएगा, देखना मैं यहाँ पे सिर्फ का यूज बोलूँगा। Everyone but Aarohi has come, प्रत्येक व्यक्ति सिवाय आरोही को छोड़कर। ध्यान दें, एवरीवन यानी प्रत्येक व्यक्ति, बट सिवा, सिवाय आरोही को छोड़ करके यहाँ पे आया, आया है, यानी प्रत्येक व्यक्ति आया है, सिर्फ किसको छोड़ करके आया है? आरोही को छोड़कर। आरोही नहीं आई है, यानी कहने का मतलब यह है। I like everything but coffee, मुझे हर चीज़ पसंद है। आई लाइक एवरीथिंग, मुझे हर चीज़ पसंद है, बट कॉफ़ी, सिवाय कॉफ़ी को छोड़कर। तो बट का एक सेंस हमारे यहाँ पे सिवा के अर्थ में भी आ रहा है, ठीक है। अर्थ जो एग्जाम्पल है इसको देखिए, I met everyone but you, I met everyone but you, तो मैं प्रत्येक व्यक्ति से मिला सिवाय तुम्हें छोड़कर, सिवाय तुम्हें छोड़कर। ओके, नेक्स्ट है अब थर्ड नंबर का और। और का हिंदी अर्थ होता है हमारा या, या फिर एक और अर्थ है इसका अथवा, कुछ भी बोल दीजिए, या फिर अथवा, ठीक है। इसका फर्स्ट एग्जांपल देखिए आप, इसमें आप लोगों को मैंने पहले ही बताया था आपको इसका हिंदी ट्रांसलेटर, हिंदी अनुवाद इसका याद होना चाहिए, इसी से आप लोग इन, आप लोगों को ये समझ में आएगा। देखिए अब, you can have tea और कॉफ़ी, आप या तो चाय ले सकते हो या फिर कॉफ़ी, आप चाय ले सकते हो या कॉफ़ी, अथवा भी बोल सकते हो आप लोग इस जगह या की जगह। Would you like cake और बिस्किट्स विद your coffee, समझना इसको। Would you like cake और बिस्किट्स विद your coffee, आप with your coffee, आपकी कॉफ़ी के साथ में क्या लेना पसंद करेंगे, केक लेना पसंद करेंगे या बिस्किट? तो आप क्या लेना पसंद करेंगे, केक या बिस्किट? तो मैं यहाँ पे, यहाँ पे ध्यान दें, इनका मैं क्या सेंस बोल रहा हूँ, मैं इनका सेंस बोल रहा हूँ या फिर या अथवा। चाय लेंगे, कॉफ़ी के साथ केक लेंगे या फिर बिस्किट लेंगे, इस तरीके से आपको लगा-, अर्थ लगाना है। You can work hard और यू कैन फेल, तुम कठिन परिश्रम कर सकते हो अथवा तुम फेल हो सकते हो। दो ही ऑप्शन है आपके पास, या तो कठिन परिश्रम कर लो या फेल हो जाओ, यानी फेल हो सकते हो। कैन के सेंस में हम लोग सकता है, सकती है, इस तरीके से यूज़ करते हैं, ठीक है। हमारा फोर्थ एग्जाम्पल है, अब क्या है fourth example, I will go shopping और आई विल गो कैंपिंग। तो आई विल गो शॉपिंग का मतलब क्या हो गया, मैं शॉपिंग पे जाऊंगा या मैं शॉपिंग पे जाऊंगा या आई विल गो कैंपिंग, मैं कैंप में जाऊंगा। कैंपिंग यानी हो गया शिविर लगा करके रहना। कैंपिंग का स-, जो हिंदी अर्थ होता है वो होता है शिविर बना करके रहना, यानी शिविर पे कैंप में जाना, इस तरीके से। तो मैं शॉपिंग पे जाऊंगा शॉपिंग करने के लिए, या I will go camping, camp में जाऊंगा। नेक्स्ट हमारा do you want to come with us और do you want to stay here. तो ये क्वेश्चन मार्क वाला माना जाएगा, ठीक है। Do you want to come with us, क्या आप हमारे साथ चलना चाहोगे, क्या तुम हमारे साथ चलना चाहोगे या तुम यहीं ठहरना चाहोगे। कहने का मतलब क्या है इसमें, क्या तुम हमारे साथ चलोगे, चलना चाहते हो, या do you want to stay here, या यहीं रहना चाहते हो, ठहरना चाहते हो। स्टे मीन्स ठहरना। नेक्स्ट हमारा सिक्स वाला, which colour do you like, red और ब्लू। आपको कौन सा रंग पसंद है, आपको कौन सा रंग पसंद है, रेड, लाल अथवा नीला, लाल या नीला, ठीक है, इस तरीके से। और एक और एग्जांपल देखिए इसका, is that dog alive और डेड, क्या ये कुत्ता जीवित है या मर गया, क्या ये कुत्ता अलाइव मीन्स जीवित है या फिर मर गया। तो आपने यहाँ पे देखा और का जो सेंस है, और का सेंस हमारा क्या आया, या, या फिर क्या अर्थ लगाना है आपको, अथवा, क्या अर्थ लगाना है, अथवा, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, हमारा नेक्स्ट जो कंजक्शन है वो है हमारा सो। क्या है हमारा सो। सो का हिंदी अर्थ क्या होता है, इसलिए। क्या होता है सो का हिंदी अर्थ, इसलिए। देखिए यहाँ पे Peter didn't study so he failed his exams. देखिए पास्ट है, ये पास्ट सेंटेंस है, पास्ट का इसमें भाव आएगा। पीटर डिडंट स्टडी, पीटर ने पढ़ाई नहीं की थी, पीटर ने अध्ययन नहीं किया था, सो इसलिए ही फेल्ड हिज एग्जाम्स, वह अपनी एग्जाम में फेल हो गया, इसलिए वह अपनी एग्जाम में फेल हो गया। Second example, I am ill so I can not come to school. Guys आप लोगों के जो इल सिक बीमारी वाली जो एप्लीकेशन है उसकी लाइन है ये।
I am ill so I can not come to school, मैं बीमार हूँ इसलिए I can not come to school, मैं विद्यालय नहीं आ सकता हूँ। Third example, I was feeling hungry, मुझे भूख लग रही थी। I was feeling hungry, मैं, मुझे भूख लग रही थी। So I made myself a sandwich, इसलिए मैंने मेरे लिए क्या बना लिया, खुद एक सैंडविच बना लिया। इसलिए तो आपको सेंस लगाना बार बार इसमें, सो का क्या सेंस लगाना है, इसलिए, ठीक है, सो का सेंस है इसलिए। नेक्स्ट एग्जाम्पल हमारा, I have drunk six cups of coffee today. तो देखिए, I have drunk six cups of coffee today so I have got a headache. I have drunk six cups of coffee, क्या सेंस है, आज मैंने लगभग छः कप किसके, कॉफ़ी के पी लिए हैं। आज मैंने छः कप कॉफ़ी के पी लिए, सो इसलिए I have got a headache, इसलिए मेरा सर दर्द कर रहा है, इसलिए मेरे सर दर्द हो रहा है, सर दर्द कर रहा है। तो सो का सेंस आ गया इसलिए। I was unhappy so I ate some chocolates, मैं दुखी था, अनहैप्पी था, नाखुश था, सो इसलिए मैंने क्या किया, आई एट मैंने खा ली, क्या खा ली, सम चॉकलेट्स, कुछ चॉकलेट्स खा ली। ओके गाइस, नेक्स्ट हमारा जो कंजक्शन है वो है हमारा यट। गाइस ध्यान रखना, हम चल रहे हैं इनको किसके हिसाब से, फै-, फैन वॉइस के हिसाब से, ठीक है। मैंने आपको जो फॉर्मूला बताया उसका ध्यान रखना है, फैन वॉइस के हिसाब से। किसके हिसाब से आपको ये ध्यान रखना है, फैन वॉइस के हिसाब से। तो हमारा उसी क्रम में हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, उसी क्रम में हमारा जो है फिफ्थ नंबर का वो है यट। यट का हिंदी अर्थ होता है तो भी या फिर फिर भी, तो भी बोल दीजिए या फिर भी बोल दीजिए। देखिए सेंस समझना, हिंदी अर्थ से समझना है आपको, ठीक है। समझ में नहीं आया तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। She was tired yet she went there. She was tired, वह थकी हुई थी या थक गई थी, यट तो भी, क्या बोलूँगा मैं, तो भी, वह थकी हुई थी तो भी, शी वेंट देयर, वह वहाँ गई या वह वहाँ चली गई। वह थकी हुई थी फिर भी या तो भी वह वहाँ चली गई। Second example, Tom plays basketball well yet his favourite sport is football. Tom क्या है, टॉम खेलता है बास्केटबॉल, वेल यानी अच्छे ढंग से, अच्छे तरीके से। तो टॉम अच्छे ढंग से बास्केटबॉल खेलता है, लेकिन, सॉरी लेकिन नहीं बोलेंगे यहाँ पे, यट तो भी या फिर भी, हिज फेवरेट स्पोर्ट, फिर भी उसका पसंदीदा जो खेल है वो क्या है, फुटबॉल है। फिर से सुन लीजिए हिंदी अर्थ, टॉम बास्केटबॉल खेलता है अच्छे से, लेकिन फिर भी क्या है, फिर भी उसका पसंदीदा जो खेल है वो क्या है, फुटबॉल है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा example, all of us worked really All of us worked really hard to pass the test. हम सभी ने वास्तव में टेस्ट को पास करने के लिए कठिन मेहनत की, कठिन परिश्रम किया, yet तो भी क्या हो गए, वी ऑल फेल्ड, हम सारे के सारे फेल हो गए। हमने टेस्ट को पास करने के लिए कठिन परिश्रम किया, फिर भी हम क्या हो गए, फेल हो गए। नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारा, ध्यान दें आप फोर्थ वाला, फोर्थ और फिफ्थ। देखिए, he is seventy two yet he still swims, runs and plays football regularly. He is seventy two, वह बहत्तर साल का है। ही इज़ सेवेंटी टू का मतलब है बहत्तर साल का है, yet फिर भी, या फिर आप बोल दीजिए तो भी, ही स्टिल स्विम्स, वह अभी भी क्या कर सकता है, स्विम्स तैर सकता है या तैरता है, रन्स दौड़ता है, एंड प्लेज और खेलता है। क्या खेलता है, वस, ओ सॉरी फुटबॉल, फुटबॉल खेलता है रेगुलरली मीन्स रोजाना। हालाँकि वो कितने साल का है, बहत्तर साल का है, तो भी क्या करता है वो स्विम्स करता है, रनिंग करता है और प्ले खेलता है, वो ब-, फुटबॉल खेलता है, रेगुलर मीन्स रोजाना खेलता है, ठीक है। फिफ्थ वाला हमारा, he is overweight and feels terrible yet he continue to eat lots of cakes and biscuits. He is overweight, उसका वजन ज़्यादा है, ओवरवेट है वो, ठीक है, आवश्यकता से अधिक वजन है उसका, एंड फील्स टेरिबल, और एक भयंकर स्थिति में, एक भयानक स्थिति को वो फील कर रहा है, yet तो भी ही कंटिन्यू टू ईट, वो खाना जारी रखता है। क्या खाना जारी रखता है, लॉट्स ऑफ केक्स, कई सारा केक एंड बिस्किट वो खा, खाना जारी रखता है, कंटिन्यू रखता है, जबकि उसका वेट क्या है, ओवर वेट है, और वो क्या है, टेरिबल भयानक स्थिति फील कर रहा है, तो भी वो क्या है, लगातार केक्स एंड बिस्किट खाना जारी रखता है, ठीक है। नेक्स्ट है गाइज हमारा नॉर। नॉर का मतलब होता है ना ही। वैसे इसके, इसको यूज करते हैं गाइज किसके साथ में, नाइदर के साथ में यूज करते हैं। बताऊंगा मैं आगे आप लोगों के, जब आप, अ, आगे वाले जो कंजक्शन पढ़ोगे उनमें आपको डिटेल में बताया जाएगा। अभी आप लोग फिलहाल FANBOYS के हिसाब से जो हैं उनको पढ़ रहे हो, तो नॉर अकेला आएगा तो इसका सेंस है ना ही। एग्जाम्पल देखिए, Sara doesn't like apples nor does she like pears. Sara क्या है, डजेंट लाइक एप्पल्स, सारा सेबों को पसंद नहीं करती है, सारा को सेब पसंद नहीं है। नॉर ना ही, डज she like पियर्स, ना ही वो क्या है, पियर्स में नाशपाती को पसंद करती है। कहने का मतलब क्या हुआ, सारा को सेब पसंद नहीं है और ना ही उसको नाशपाती पसंद है। पियर्स मीन्स नाशपाती। नेक्स्ट हमारा Vivek doesn't like doing his homework.
Vivek doesn't like doing his homework nor does he like going to school. Vivek को ना तो उसका होमवर्क करना पसंद है, ना ही नॉर ना ही does he like going to school, ना ही उसको स्कूल जाना पसंद है, ना तो होमवर्क करना पसंद है, ना ही उसको स्कूल जाना पसंद है। तो देखें आप हिंदी अर्थ क्या बोल रहा हूँ मैं, नॉर का ना ही। नेक्स्ट हमारा I have never talked to that guy nor do I want to do it. I have never talked to that guy. G U Y guy, guy means होती है, क्या होता है, मैं अभी बार बार आप लोगों को पता है मैं अभी बार बार यूज़ कर रहा हूँ इस वर्ड को, गाइज गाइज कर रहा हूँ, यानी किसी से जब बात करते हैं, किसी लड़के की, लड़का लड़की कोई भी हो सकता है, गाइज बोलते हैं, ठीक है। I have never talked to that guy, मैंने उससे नेवर कभी भी बात नहीं की। देखिए नेगेटिव सेंस देना आपको नेवर में, मैंने उससे कभी भी बात नहीं की, उस लड़के से लड़की से उससे कभी भी बात नहीं की। नॉर और ना ही do I want to do it, और ना ही मैं ऐसा करना चाहता हूँ, और ना ही मैं ऐसा करना चाहता हूँ, ना मैंने अभी कभी भी उससे बात नहीं की और ना ही मैं ऐसा करना चाहता हूँ। तो आपने देखा नॉर का जो सेंस है मैंने क्या बताया आपको, ना ही। नेक्स्ट है हमारा गाइस देखिए फोर, नेक्स्ट हमारा क्या है फोर। <coughs> देखें आप गाइस फोर का जो अर्थ है आप लोगों को ज़्यादातर को पता है के लिए, ठीक है। फोर का अर्थ किसके लिए हम किस सेंस में यूज़ करते हैं, के लिए के अर्थ में, ठीक है। लेकिन इसका एक अर्थ और होता है गाइस, क्योंकि के सेंस में रीज़न को शो करने के लिए, कारण को बताने के लिए भी हम लोग फोर का यूज़ करते हैं। पढ़ेंगे हम लोग इसको, देखिए फर्स्ट एग्जांपल से क्लियर करते हैं थोड़ा। The lady called for security, the lady called for security, lady ने किसके लिए बुलाया, सिक्योरिटी के लिए बुलाया। किसके लिए बुलाया, सिक्योरिटी के लिए बुलाया, ठीक है। आगे हमारा I go to the library for I love to read. अब यहाँ पे देखिए आप फोर का सेंस, यहाँ पे फोर का सेंस के लिए नहीं आएगा, यहाँ पे आप लोग रीज़न बताओगे। क्या बताओगे, रीज़न, कारण बताने के लिए, क्योंकि के अर्थ में आएगा। देखिए I go to the library, मैं लाइब्रेरी जाता हूँ, फॉर क्योंकि आई लव टू रीड, मुझे पढ़ना पसंद है, मैं लाइब्रेरी जाता हूँ क्योंकि मुझे पढ़ना पसंद है। नेक्स्ट है हमारा I have to find a new job for I am unemployed. I have to find a new job, मुझे एक नई जॉब ढूंढनी पड़ेगी, खोजनी पड़ेगी, फॉर क्योंकि आई एम एम अनएम्प्लॉयड, अनएम्प्लॉयड यानी क्या हो गया, बेरोजगार, अनएम्प्लॉयड मीन्स बेरोजगार, क्योंकि मैं बेरोजगार हूँ इसलिए मेरे को कोई एक नई जॉब खोजनी पड़ेगी, पता लगाना पड़ेगा, ठीक है। फोर्थ एग्जाम्पल हमारा Mohan drank some water for he was thirsty. Mohan मोहन ने कुछ पानी पिया, for क्योंकि ही वाज थर्स्टी, वह प्यासा था। नेक्स्ट हमारा we listen eagerly for he brought news of our families. हमने उसकी बातों को ध्यान से सुना। ईगरली मीन्स उत्सुकता से सुना। ईगरली मीन्स क्या होता है? उत्सुकता से, ठीक है। हमने उसकी बातों को उत्सुकता से सुना, for क्योंकि he brought news of our family, क्योंकि वह हमारे परिवार से रिलेटेड हमारी फैमिली की क्या लेकर के आया था, न्यूज़, तो खबर लेकर के आया था। ओके गाइज, आई होप कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। और ये फर्स्ट पार्ट था गाइज, इसके बाद मैंने आपको बताया था तीन पार्ट और आएंगे आपके, और उन थ्री पार्ट में आप लोगों के कंजक्शन कंप्लीट होंगे, ठीक है। तो अगर आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना था, साथ में बेल आइकन के बटन को दबा देना, जिससे मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलते रहे। Thank you, good bye.